जय हिंद दोस्तों, सारे के सारे साथियों को नमस्कार। मैं कृष्ण शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं Wisdom Nursing के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आप सभी स्वस्थ मस्त और व्यस्त होंगे दोस्तों। आज अपन देखते हैं आज का Question Of The Day. और अपना क्वेश्चन क्या बोल रहा है दोस्तों, vulva is a composed of, कि जो वल्वा वर्ड है उसके अंदर कौन-कौन से चीजें शामिल है इसके अंदर। ऑप्शन ए में बोला गया है vagina, uterus, cervix and labia majora. Option B में बोला गया है clitoris, vestibule and fourchette. Option C में बोला गया labia majora, labia minora and cervix. Option D में क्या बोला, सर्विक्स, यूट्रस एंड ओवरी। आपने देख लिया होगा और इसका जवाब भी आपने सोच लिया होगा। अभी इसका राइट ऑप्शन देखने से पहले कुछ आपके सामने एक डायग्राम प्रस्तुत है, इस डायग्राम को ध्यान से देख लीजिएगा, इसी के बारे में बातें हो रही थी, ठीक है ना, कि सर इसने क्या बोला कि वल्वा, क्या बोला वल्वा, वल्वा किसे बोलते हैं वो चीज मैं आपको बताने जा रहा हूं। जब भी हम अपन जो फीमेल जेनाइटेलिया है उसको एक्सटर्नल की साइड यानी कि बाहर की साइड से देखते हैं तो अपने को कुछ ऐसा डायग्राम दिखाई देता है जिसके अंदर कौन-कौन सी चीजें हैं वो आपके सामने प्रस्तुत हैं। जैसे ही देखेंगे तो सर हमें क्या दिखता है, ऐसे एक स्किन का फोल्ड दिखता है, बाहर की साइड एडिपोज जो टिश्यू है उससे मिलकर बना हुआ होता है, जिसे किस नाम से जानते हैं दोस्तों, लेबिया मेजोरा। किस नाम से, लेबिया मेजोरा। और ये जो लेबिया मेजोरा है यह देखिएगा जो ये दोनों की दोनों साइड है, दोनों की दोनों साइड है, बाहर का जो आउटर फोल्ड है कैसा बन रहा है सर, लिप लाइक स्ट्रक्चर, जैसे आपके होंठ हैं ऐसे ही क्या होते हैं, जो अपनी क्या होती है बाहर का जो जेनिटेलिया है उसके दोनों फोल्ड स्किन के एडिपोज टिश्यू के, जिन्हें लेबिया मेजोरा कहते हैं। इसी के अंदर सर फिर से क्या पाए जाएंगे, स्किन के फोल्ड पाए जाएंगे। देखिएगा ये क्या पाए जा रहे हैं, स्किन के वापस से सर देखिएगा हमें फोल्ड दिखाई दे रहे हैं, और जो ये फोल्ड दिखाई दे रहे हैं दूसरे, इन्हें किस नाम से जानते हैं, सभी को पता है सर, इसे जाना जाता है लेबिया माइनोरा। लेबिया माइनोरा के नाम से इसे जाना जाएगा, माइनोरा के नाम से, ठीक है। और जैसे ही दोस्तों ये जो लेबिया माइनोरा नीचे की साइड जहां पे आके मिलती है, नीचे की साइड जहां पे आके मिलती है, तो इसे क्या बोलते हैं सर, इसे बोला जाता है फोरचेट। क्या बोला जाएगा रे, फोरचेट के नाम से इसे जाना जाता है। इसके अलावा सर ऊपर की साइड हमें एक ऐसी स्ट्रक्चर दिखाई देती है जैसे हमारे रसोई घर में सिलेंडर होता है, ऐसी क्या देखने को मिलती है कि स्ट्रक्चर ऊपर की साइड, जिसे जाना जाता है कि क्लाइटोरिस के नाम से। किसके नाम से? क्लाइटोरिस के नाम से, जो सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान क्या होगा रे, जो फीमेल है उसमें उत्तेजन का काम करती है। उसमें क्या आती है? उत्तेजना। जो मेल के अंदर पेनिस होता है उसका होमोलोगस भी होता है, ये बात याद रख के चलना। इसके अलावा सर ये अंदर की जो स्ट्रक्चर हमें दिखाई दे रही है, यानी कि ये जो बचा हुआ स्पेस है, ये जो बचा हुआ स्पेस है इसे किस नाम से जाना जाता है सर? वेस्टिब्यूल के नाम से जाना जाता है। जो वेस्टिब्यूल है इसमें ऊपर की साइड एक ओपनिंग दिखाई देती है जिसे बोला जाता है यूरिथ्रल ओपनिंग। कौन सी ओपनिंग? यूरिथ्रल, यानी कि इससे मूत्र का विसर्जन करती है फीमेल। इसके अलावा सर नीचे एक हमें थोड़ी सी क्या बड़ी सी ओपनिंग दिखाई दे रही है जिसे किस नाम से जानते हैं सर? इसे जाना जाता है वेजाइनल ओपनिंग के नाम से। किस नाम से? वेजाइनल ओपनिंग के नाम से। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ साथ ऊपर की साइड सर हमें क्या दिखाई दे रहा है? एक एडिपोज जो टिश्यू है उसका पैड जैसी स्ट्रक्चर हमें दिखाई दे रही है जिसे जाना जाता है मॉन्स प्यूबिस के नाम से। इसके ऊपर क्या होते हैं? हेयर प्रेजेंट होते हैं। और दोस्तों ये सारी की सारी जो एक्सटर्नल जेनाइटेलिया है, देखो फीमेल के अंदर एक इंटरनल जेनाइटेलिया होता है, एक एक्सटर्नल। अभी जो बता रहा हूं ये सारा का सारा एक्सटर्नल जेनाइटेलिया यानी कि बाहर से इन्हें देखा जा सकता है, और इनको मिला के सम्मिलित रूप से क्या बोला जाता है सर? वल्वा बोला जाता है। क्या बोला जाता है? वल्वा। ये बात आपको समझ में आई। इसी के साथ साथ देख लीजिएगा कि फीमेल के इंटरनल ऑर्गन कौन-कौन से हैं, यानी कि अंदर वाले ऑर्गन। इनकी बात की जाए तो देखो एक तो वेजाइना होती है, वेजाइना के ऊपर अपना यूट्रस होता है। क्या होता है दोस्तों? यूट्रस। और ये लिखा हुआ है सर्विक्स, ये भी किसी का पार्ट है, यूट्रस का ही पार्ट है सर। इसके अलावा हमारी फैलोपियन ट्यूब जो संख्या के अंदर दो होती हैं। इसके अलावा सर हमारी ओवरी जो भी संख्या में क्या होती हैं, दो होती हैं। इन सभी को मिलाकर क्या बोला जाता है? Internal genital organ, internal genital, genital organ. ये तो क्या है? इंटरनल जेनाइटल ऑर्गन। और ये जो बताया था जिन्हें सम्मिलित रूप से वल्वा बोला जाता था, ये है एक्सटर्नल जेनाइटल ऑर्गन, एक्सटर्नल। ठीक है बच्चों, ये बात आपको ध्यान में आ गई होगी। यानी कि अब जो अपना क्वेश्चन पूछा था उसको देखते हैं। क्वेश्चन में क्या पूछा था? वल्वा। वल्वा के अंदर कौन आते हैं? एक्सटर्नल जेनाइटल ऑर्गन। देखिएगा ऑप्शन वे में वेजाइना, नहीं सर ये तो पहले ही गलत हो गया क्योंकि ये तो इंटरनल ऑर्गन है। इसके बाद में बोला क्लाइटोरिस, वेस्टिब्यूल और फोरचेट, ये बिल्कुल सही बात लग रही है। Labia majora, labia minora and cervix, देखिएगा यूट्रस का पार्ट आ गया, यानी कि ये क्या हो गया बच्चों, गलत है। इसके अलावा सर्विक्स, यूट्रस एंड ओवरी, ये तो सर इंटरनल है, तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा दोस्तों, बी इसका सही जवाब रहने वाला है। आशा करता हूं आपको बात समझ में आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट्स करके जरूर बताना। जय हिंद, जय Bharat, love you all of you.